Hello guys, it's me SOURAV MANNA, welcome back to my channel. Jin student ने Tata Steel Apprentice के लिए अप्लाई किया है आ, उन लोगों को मैं बता दूं, जैसे कि आप सबको बताया गया था कि आठ तारीख को एडमिट कार्ड जारी होने वाला था, ठीक है। बट अभी आ, सबके पास मेल आ रहा है रिगार्डिंग एडमिट कार्ड डाउनलोड करने को लेकर, ठीक है। तो जिन स्टूडेंट ने अप्रेंटिस के लिए अप्लाई किया है, सब लोग अपना अपना मेल चेक कीजिए, आपके पास मेल आया होगा एडमिट कार्ड इज़ लाइव करके, ठीक है। तो उस मेल को ओपन करके यहाँ पे लिंक दिया हुआ है, सब कुछ मेंशन किया हो कि आप एडमिट कार्ड लाइव हो चुका, आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे दो ठो लिंक दिया हुआ, ठीक है। तो पहला वाला अगर अगर आप लिंक को ओपन करोगे तो वहाँ पे आईडी एंड पासवर्ड डालकर आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए बोला जाएगा, ठीक है। या तो अगर आप वैसे नहीं करना चाहते हो तो और एक लिंक दिया हो नीचे पे, उसको आप क्लिक करोगे तो आपका खुद का एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाएगा, मतलब बिना किसी आईडी एंड पासवर्ड डाले आपका एडमिट कार्ड मिल जाएगा, डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। तो बेटर यही रहेगा कि बहुत ऐसे स्टूडेंट जिनका आईडी एंड पासवर्ड पता नहीं होगा, तो जिनको जिनको आईडी एंड पासवर्ड पता नहीं हो तो उनको घबराने वाली कोई बात नहीं। नीचे वाला जो लिंक दिया हुआ है उस लिंक को अगर आप ओपन करोगे तो सीधा सीधे आपका एडमिट कार्ड जो वो डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। तो आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लीजिए जाके, जल्दी से जाके आप अपना चेक कीजिए कि आपको कहाँ क्या क्या सेंटर मिला है, ठीक है। तो जब आप डाउनलोड कर पाओगे, डाउनलोड करोगे तो कुछ ऐसा एडमिट कार्ड आपको दिखने को मिलेगा, ठीक है। तो इसका एडमिट कार्ड आपको प्रिंट निकाल लेना होगा। इधर आप कलर भी निकाल सकते हो या तो ब्लैक एंड व्हाइट निकाल सकते हो, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। ऐसा कोई स्ट्रिक्ट नहीं है कि आपको कलर ही निकालना हो या तो ब्लैक एंड व्हाइट निकालना हो, ठीक है। तो यहाँ पे सब कुछ मेंशन रहेगा, ठीक है, कि <clears throat> आपको डेट मेंशन रहेगा, किस लोकेशन में रहेगा, ठीक है। यहाँ पे सब कुछ टेस्ट सेंटर, कहाँ एड्रेस, सब कुछ मेंशन रहेगा, ठीक है। तो जिन स्टूडेंट को जो भी सेंटर मिला है, अगर आप जो भी सेंटर मिला है एक बार जाके ज़रूर चेक कर लीजिए, क्योंकि हो सकता है एग्जाम के टाइम में आपको प्रॉब्लम हो सकता है। बहुत ऐसे स्टूडेंट है जिनको साधन मिलता नहीं होगा, प्रॉब्लम प्रॉपर साधन नहीं मिलता होगा सेंटर जाने के लिए। तो बेटर यही रहेगा कि आप एक बार सेंटर पहले, जिस दिन आपका एग्जाम है उससे पहले आप एक बार आप सेंटर जाके ज़रूर घूम के आ जाइए, और एक साधन भी पता चल जाएगा कि आपको कैसे जाना चाहिए, क्या आपको ऑटो मिलेगा या नहीं, या ये सब कुछ ये आपको पता चल जाएगा, ठीक है। तो टाइमिंग वगैरह सब कुछ दिया, जैसे कि मैंने एक जन को ओपन करके रखा है तो सात बजे, सुबह सात बजे इनको टाइमिंग दिया है, आठ दस तक ये गेट क्लोजर टाइम है, ठीक है। एग्जाम ड्यूरेशन जो कि आपको एक सौ बीस मिनट का एग्जाम होगा, और इनको सेंटर मिला है जमशेदपुर। तो जो भी स्टूडेंट जिनको जमशेदपुर में मिला है, ठीक है, मानगो वाला में, तो आप लोग काम कीजिए, आपको मतलब मैं आपको बता देता हूँ एकदम ईजी वे में, जिनको भी मानगो में सेंटर मिला है इस आ, मतलब शिवालय मोटर्स में, ठीक है, तो आप लोग डिमना चौक से आपको ऑटो मिल जाएगा आराम से। पार्टी के लिए अगर आप ऑटो पकड़ोगे तो आपको ऑटो वहाँ पे वहाँ के लिए मिल जाएगा। अगर आप कोई भी ऑटो वालों को बोलोगे कि मुझे एग्ज़ाम सेंटर पहुँचाना है तो आपको सीधा सीधी सेंटर के सामने ही पहुँचा देगा आपको, कोई भी ऑटो वालों को बोलोगे। वहाँ पे जो डिमना चौक है वहाँ पे बहुत ऑटो मिल जाएगा, वहाँ पे ऑटो सब खड़ा ही रहता है एग्ज़ाम सेंटर को लेके या तो पार्टी जाने के लिए, ठीक है। ये सिर्फ मैं जमशेदपुर का सेंटर को लेकर मैं बोल रहा हूँ, जिनको जिनको जमशेदपुर मिला हो, ठीक है। आप जैसे भी करके आप पहले मानगो आ जाइए, मानगो या तो डिमना चौक तरफ आ जाइए, आपको ऑटो मिल जाएगा, ओके।
ये आपका क्लियर हो चुका है। तो अब आपको ये एडमिट कार्ड तो निकालना ही होगा, तो एडमिट कार्ड के साथ साथ आपको क्या क्या चीज़ ले जाना होगा मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, एडमिट कार्ड के साथ साथ आपको एक वैलिड आईडी प्रूफ ले जाना होगा। कोई भी आईडी प्रूफ जैसा आधार कार्ड हो, पैन कार्ड हो, जो भी आपके पास हो आपको ले जाना होगा ओरिजिनल वाला, ठीक है। एक फ़ोटो आपको एक्स्ट्रा ले जाना होगा क्योंकि यहाँ पर आपको फ़ोटो चिपकाने के लिए बोला जाएगा। फ़ोटो आप वहीं पे ले जाओगे, वहीं पे जाकर आपको चिपकाना होगा, ठीक है। सेंटर में जाकर आप चिपका लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद फिर आपका सेंटर वगैरह कोई भी चेंज करने का मौका नहीं मिलेगा, ठीक है। गेट क्लोजर टाइम, जो टाइम बोला गया उस टाइम से पहले आपको पहुंचना होगा। जब गेट बंद हो जाएगा उसके बाद आपको मौका नहीं मिलेगा एंट्री करने को, ठीक है। अब और, और एक चीज़ आपका है कि जो भी ये सब चीज़ें जो आपको ले जाना सख्त से सख्त मना, जो कि आपका है इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस हुआ, ज्वेलरी हुआ, जैकेट हुआ, कैलकुलेटर, ये सब ले जाना सख्त से सख्त मना है, ठीक है। एकदम प्रॉपर सिंपल ड्रेस में जाइएगा, कोई भी ज्वेलरी आप मतलब साथ मत पहन के जाइएगा, ठीक है। ये आपसे रिकमेंडेड है, ठीक है। और हाँ, स्वेटर वगैरह आप ले जा सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। स्वेटर्स वगैरह, कार्डिगन्स वगैरह पहन के जा सकते हो, बट ज्वेलरीज हुआ, वॉच हुआ, कैलकुलेटर हुआ, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस, ये सब ले जाना सख्त से सख्त मना है, ठीक है। फिर उसके बाद आपको रफ शीट वगैरह मिलेगा कैलकुलेशन करने के लिए, तो वो वो सब तो आपको नॉर्मल है, ठीक है। और यहाँ पे आपको लॉगिन आईडी एंड पासवर्ड दिया होगा, ठीक है। वो login and pass login ID and password किस लिए, जब आप सिस्टम में बैठाया जाएगा आपको सेंटर में, तो वहाँ पे लॉगिन आईडी एंड पासवर्ड मांगा जाएगा, तो वो login and ID and password आपको डालना होगा, ठीक है। तो ये आपका क्लियर हो चुका है। यहाँ पे फ़ोटो आप एक्स्ट्रा फ़ोटो ले जाएंगे यहाँ पे चिपकाने के लिए, ठीक है, वहाँ पे वो बोला जाएगा, ठीक है। उसके लिए कोई घबराने वाली कोई बात नहीं है। बात बाकी जो भी सेंटर में जो भी रूल्स एंड रेगुलेशन, वो आपको सेंटर के जो भी इन्विजिलेटर होंगे वो आपको बता देंगे कि कैसा आपको एग्ज़ाम देना है, क्या करना है, क्या नहीं करना है, सब कुछ वहाँ पे बता देंगे, ठीक है। तो उम्मीद करता आपका क्लियर हो चुका। तो जाइए एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लीजिए and all the very best for the exam. उम्मीद करता है आपका एग्ज़ाम बहुत ही अच्छा हो और आपका जो भी क्वेश्चंस जो भी आए, आपने जो भी तैयारी किया है, सब कुछ उससे रिलेटेड ही क्वेश्चन आपको मिले आपके एग्ज़ाम के टाइम में, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं आपका सारा डाउट क्लियर हो चुका है। तो वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। वीडियो को अच्छा लगा वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you.